नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका अपने YouTube channel simple pharmacy study में। दोस्तों, अगर आपका जो पेशाब है रुक रुक कर आता है, पेशाब जाने में काफी ज्यादा तकलीफ होती है, आप रात में उठकर पेशाब करते हैं बार बार, यानी कि आपको पेशाब से जुड़ी गंभीर समस्या है, तो इस video को पूरा अंत तक जरूर देखना। आज के इस video में बात करेंगे tamsulosin hydrochloride capsule या tablet के बारे में। दोस्तों, ये जो tamsulosin hydrochloride capsule या tablet है, ये मेडिकल स्टोर पे अपने कुछ पॉपुलर ब्रांड्स नेम से आ, मिल जाता है, जिसकी अगर मैं बात करूं तो सबसे जो पॉपुलर है दोस्तों वो है urimax capsule आपको मिल जाता है। इसके अलावा बात करें tablet की तो दोस्तों contiflo tablet भी इसकी आपको मिल जाती है। बात करें स्ट्रेंथ के बारे में तो दोस्तों जो सबसे ज्यादा इसकी स्ट्रेंथ चलती है, डॉक्टर देते हैं पेशेंट को, 0.4 mg वाली चलती है। इस video में हम tamsulosin hydrochloride दवा के बारे में आपको पूरी जानकारी देंगे, जैसे कि ये दवा है क्या, कैसे काम करती है, पुरुष किन किन समस्याओं में इसका उपयोग कर सकते हैं, कैसे लेना है, कितना डोज लेना है, इसके साइड इफेक्ट क्या कुछ आते हैं और कब आपको इस दवा का उपयोग नहीं करना है। पूरी जानकारी पाने के लिए video को पूरा अंत तक जरूर देखें। साथ ही अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं कि ये जो tamsulosin है ये आखिरकार है क्या और ये दवा कैसे काम करती है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये बेसिकली अल्फा ब्लॉकर क्लास की दवाई है। ये क्या करती है, आपके प्रोस्टेट और ब्लैडर की जो मसल्स हैं उनको रिलैक्स कर देती है, आराम दे देती है। जब वो रिलैक्स हो जाती हैं तो आपके जो पेशाब से जुड़ी समस्याएं हैं उनमें आपको राहत मिलती है। दोस्तों अब हम video में आगे की तरफ बढ़ते हैं और फटाफट बात कर लेते हैं कि ये जो tamsulosin hydrochloride दवा है इसका उपयोग आखिरकार कब किया जाता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर कोई पुरुष है जिसकी जो प्रोस्टेट ग्रंथि है वो बढ़ गई है तो वहां पर डॉक्टर देते हैं। दोस्तों इसको इंग्लिश में बेनाइन प्रोस्टेटिक हाइपरप्लेजिया या शॉर्ट फॉर्म में बीपीएच बोला जाता है। अब अगर मान लीजिए किसी की जो ये प्रोस्टेट ग्लैंड है वो बढ़ जाती है तो वहां पर जो व्यक्ति होता है उसको कई सारी समस्याएं होती हैं, जैसे कि पेशाब बार-बार लगती है। इसके अलावा दोस्तों जो है पेशाब रुक रुक कर आता है, पेशाब की जो धार होती है वो बहुत ही कमजोर हो जाती है। इसके अलावा दोस्तों जो पेशाब है वो अचानक से लग जाती है मरीज को, साथ ही साथ रात में उठ उठ कर बार बार पेशाब करता है जिससे उसकी नींद खराब होती है। तो जब मरीज ये दवा लेता है तो ये दवा क्या करती है, जो प्रोस्टेट ग्लैंड है उसके आकार को ये कम नहीं करती है। मैं आपको बता दूं ये दवा बेसिकली क्या करती है, आपके ब्लैडर और प्रोस्टेट ग्लैंड की जो मसल्स हैं उनको रिलैक्स कर देती है, जिससे आपके जो पेशाब से संबंधित समस्याएं जो मैंने आपको बताई हैं उनमें आपको राहत मिलती है, यानी कि आपका जो पेशाब है वो कहीं ना कहीं खुलकर आने लगता है। और दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं, ये जो बेनाइन प्रोस्टेटिक हाइपरप्लेजिया यानी कि जो है प्रोस्टेट ग्रंथि का बढ़ जाना, ये जो समस्या है ये जिनकी उम्र ज्यादा होती है उनमें ज्यादातर देखने को मिलती है, तो वहां पर डॉक्टर इसका उपयोग करते हैं। ये दवा काफी ज्यादा फायदेमंद है। इसके अलावा दोस्तों कई बार डॉक्टर इस दवा का उपयोग किडनी की पथरी के इलाज में भी करते हैं। तो दोस्तों यही इस दवा के मुख्य उपयोग हैं जो कि मैंने आपको बता दिए। हो सकता है डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस से किसी दूसरी कंडीशन में भी इस दवा को दें। अब video में आगे की तरफ बढ़ते हैं और फटाफट बात कर लेते हैं इस दवा को कैसे लेना रहता है और कितना डोज पेशेंट को दिया जाता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, सुबह मॉर्निंग में ज्यादातर डॉक्टर इसको लेने की सलाह देते हैं। सुबह खाना खाने के आधा घंटे बाद आपको लेना रहता है। बात करें तो रात में सोने से पहले भी इस दवा को कई बार डॉक्टर देते हैं, क्योंकि पेशेंट रात में बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है, उसको पेशाब बार बार लगती है जिससे उसकी नींद खराब होती है। इसके अलावा मैं दोस्तों आपको बता दूं इसके डोज के बारे में, तो जो 0.4 mg वाला टैबलेट या कैप्सूल है इसको ज्यादातर डॉक्टर रिकमेंड करते हैं। दिन में एक ही बार इस दवा को लेने की सलाह ज्यादातर डॉक्टर देते हैं। अब बात कर लेते हैं कि इस दवा के क्या कुछ साइड इफेक्ट आ सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, इसमें पोस्चरल हाइपोटेंशन की समस्या मरीज को ज्यादा देखने को मिलती है, यानी कि वो जैसे ही खड़ा होता है वैसे ही उसका जो ब्लड प्रेशर है वो लो हो जाता है। इसके अलावा उसको चक्कर आना। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको बता दूं, जब भी पेशेंट संभोग करेगा तो उसमें जो सीमेन है वो बहुत कम निकलेगा। ये इसके मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट हैं। इसमें से या फिर इसके अलावा कोई भी साइड इफेक्ट दिखाई दे तो फर्दर इस दवा का उपयोग ना करें, साथ ही साथ आप अपने डॉक्टर से संपर्क करें। बात कर लेते हैं दोस्तों कब इस दवा का उपयोग नहीं करना है। तो दोस्तों अगर आपको इस दवा से किसी प्रकार की एलर्जी है, आपको लीवर किडनी से संबंधित किसी प्रकार की गंभीर बीमारी है तो वहां पर इसका उपयोग ना करें। प्रोस्टेट कैंसर है तो वहां पर भी यह दवा नहीं दी जाती है। इसके अलावा अगर आपका ब्लड प्रेशर ऑलरेडी लो है तो वहां पर भी इस दवा को नहीं लेना है। हमेशा डॉक्टर से संपर्क करना है, फिर इस दवा का उपयोग करना है। तो दोस्तों यही था आज का video tamsulosin hydrochloride दवा के बारे में। उम्मीद करते हैं video आपको अच्छा लगा होगा। मैं मिलूंगा आपसे अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर, बाय।